नमस्कार दोस्तों का कोशक इस प्रकार है वरतमान समय में इन्होंने कोई विपार का स्टार्ट अप लिया है और आगी की जिंदगी इनकी कैसी रहेगी हतरी पर क्या अच्छी खराप वस्था बनी है क्या यह आगे चलके बहुत सफल बन पाएंगे बहुत पैसे कमा पाएंगे तो इन सारे आइदे मंद हो सकती है या जो आपके लिए नुक्षान दे हो सकती है सारे विश्यवपरम विचार करेंगे तो सबसे पहले चीज़ हम बताना चाहेंगे आपको कि आपके एतली पर सूरी परवत पर एक इंडिकेशन मुझे दिखा जो कि बड़ा बहतरीन सा लगा बड़ा आता ही आता है धन आता ही आता है अब यहां पर एक महतेपूर्ण सवाल है क्या इनको ये इतना ज़्यादा धनी बना सकता है मैंने धन आने का नाम लिया मैंने करोड और अर्बोपती बनने का नाम नहीं लिया क्या इनके जिन्दगी पर इतना पैसा आएगा कि ये करोड़ आप आगे बढ़ोगे और इसके अलाबा कुछ और आप देखते भी नहीं है तो यह doubts को आज की वीडियो से clear करने वाले है इस doubts को कि ऐसा कुछ भी नहीं है यह sign no doubt आपको पैसे देता है लेकिन depend करता है और भी कुछ conditions के हिसाम से तो मैंने जो आकिरती को देखाना मेरा दिल खुश हो गया यह रही यह वाली आकिरती यह रही यह रही यह रही यह वाली एक बड़ा सा fish develop कर रहा है मैं यहाँ पर से एक बात आपको share करना चाहूंगा कि नीज संदेह आपके जिंदगी परधन आएगा कितना आएगा उसका गणना अभी करेंगे तो देखे केवल एक important shine इतना तो आप समझ लो फिश आपको पैसा देता है कितना देता है उसको समझो अगर आपके अधरी पर fish है जैसे साथ पर है लेकिन जिस समय से फिश शक्रिये है अगर उस समय से आपकी बाग्य रेका शक्रिये नहीं है तो बिलकुल भी इसके regarding अच्छे फल नहीं आएंगे यह मेरी guarantee है यह आपको feel होगा लेकिन eventually यह आपको फल दे रहा है समझना पिर वही 100 रुपे है मान के चलो आजकल 100 रुपे से जादा ही होता है लेकिन मान लो 100 रुपे है तो यह fish shine आपको दिखा अगले मंत में कि develop कर रहा है बन गया है लगबग बन गया है ऐसे science बनते कभी भी बन जाता है कोई बड़ी बात नहीं है तो आपकी income हो गई कितनी है 100 से ब नहीं है तो एक तरह से अगर आप इस चीज़ को ऐसे देखेंगे तो कोई income नहीं है आपकी लेकिन अगर आप ऐसे देखेंगे तो आपकी बहुत income है आप जहां 100 कमारे तभी 1000 कमारे बस इतना ही difference होता है अब जिस जातक के हाथ पर भाग ये रेखा है वो पहले से लाक रु major difference रहता है लोग इसमें बड़े confusion में रहते हैं बड़े confusion कर जाते हैं कोई व्यक्ति पहले से एक लाक रुपे मेंने कमारा है अगर उसके हाथ पर कोई important sign develop करा तो उसके बाद उसकी income दस लाक हो गई तो भले ही एक लाक रुपे लोगों के नजर में ना हो लेकिन वो दस ला ही मालो एक करोड़ है एक करोड़ का package यह है अगर उसकी कमाई दस करोड़ हो जाती है तो no doubt एक बहुत बड़ा number हो जाता है एक बहुत बड़ा income हो जाता है अगर दस में दस गुना बढ़ाओगे तो 100 होगा 100 में दस गुना बढ़ाओगे तो 100 होगा लेकिन अगर लाक में जितना बड़ा नंबर सोते जाता है उतनी जादा आपकी अर्निक्स दिखने लगती है तो इसलिए फिश के साइन को हम अच्छा मानते है क्योंकि ये आपको फल जरूर दे रहा है इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है लेकिन आपके कुछ और कंडीसंस पर बस इतना ही बात समझेने की थी तो देखें क्या है ना कि इनकी अर्टले पर एक फिश्ट बन गया अब इनके लिए मैं खुशकबरी कह रहा हूँ कि इनकी अर्थिस के बाद बहुत जबरतस बागे रेखा है तो नो डाउट आपके जिंदगी पर फल मिलेगा लेकर एक कोश्चन मार्क भी है उसको भी हम दिखाएंगे तो यह चीज़ आपने समझ लिया कि आपको जिंदगी पर हंड़ परसंट फल मिलेगा इसमें तो कोई संदे है रखना भी मत अब कोश्चन मार्क क्या है कोश्चन मार्क बड़ा ही महतपूर्ण सा है कि मुझे ये लाइन्स जो है ये मुझे लग रही थी कि ये नेगटिव एक्सपन्स के लाइन है फिर मैंने इस पर गौर से देखा और मुझे ये लाइन्स बहुत नेगटिव नहीं लगी लेकिन फिर भी इसकी असपस्टिता के लिए मुझे इस पार्टिकुलर्ली एज में आपका समय देखना होगा अगर ये आपकी कुंडली में राहू का समय हुआ तो बहुत ज़्यादा तकलीफ दे अवस्था होगी क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि ये कुछ कटाक्स तो कर रही है लेकिन एक मेरा डाइगनोसिस कह रहा है कि ये लाइं यहाँ पर आके रुख गए फिर एक लाइं इधर गई तो इसके इसाब से ये नहीं भी कर सकती है तो आप पॉस्टिवी रही है क्योंकि अच्छे इंडिकेशन्स आपके हाथ पर डवलप कर रहे है जिसके एवज में ये अच्छा ही फल देगे इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है अब आगे हम बात कर लेते हैं कि जीबन रेका भी काफी असपस्ट है और फिस्चाइन भी अवस्थत है बाकी क्या करना है नहीं करना है उसको तुम समझाई देंगे आपको तो ये चीज़ आपने समझ लिया तो ये वाली कुछ अवस्थता थी इनके हाथ पर तो अब इनके लिए मेरा क्या कंसर्ण है इनके लिए मेरी क्या टिपनी रहेगी क्या इनको करोर रुपे फिस्टाइन देगा महतपून सवाब और इसका मैं दवाब देना चाहूँगा इसका मैं जवाब देखे इनका जो फिस्टाइन डवलब कर रहा है जैसा मैंने अभी आपको समझाया कि उस पार्टिकुररली एजिस में भाग गे रेखा कैसी है मान लिया जाए अभी इनकी 38 वर्स की आयू सक्करी है हो सकता है ये पहले डवलब कर गया हो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन मैंने अभी देखा है तो मैं अभी के इसाब से बात करूँगा पहले क्या है नहीं उस पर क्यूटिपर नहीं करूँगा तो मान लिया जाए इनकी 38 वर्स की आयू है और अभी मैंने इनके हाथ पर कुछ साइन देखा कुछ बैतरी साइन देखा अब कोई भी positive science बनते है तो उसके कोई मतलब होते है और इनोंने हाल में ही कोई वेपार सुरू किया है और इनकी 38-30 के बाद की बागिरे का मुझे काफी सटीक लगी और मुझे काफी प्रभावित भी की जिसकी एवज में हम कह सकते हैं आपको कि जरूर आपके जिन्दगी बदलने के आसार है बागी जो भी और negative positive उसको तुम दिखाएंगे उसके लिए जो बहतरी के लिए हम कर पाएं वो मवश्य ही करेंगे लेकिन यहां पर से एक खुशी की बाद जरूर है और आपका confidence ही आपको जिन्दगी पर आगे बढ़ता है तो खुश रहिए, confident रहिए जिन्दगी पर आगे बढ़ते रहिए मैं तो यही दुआ करूँगा तो यह इनके पहले प्रश्णत है तो मैं जरूर यहां पर से बोलना चाहूँगा कि बहुत पैसे के यह लोग मालिक बनेंगे बहुत पैसे के अगर यह वाकिय सक्रिय रूप से फल दे तो क्योंकि कुछ भी हो सकता है कभी भी चीजे बदल सकती है चेंज हो सकती क्योंकि यह बहुत accurate भी फिस नहीं है लेकिन बन चुका है बस इतना समझवा तो बस positive के साथ रहना और इश्वर की राधना करते रहनी है और साथ ही साथ कुछ आपकी positive चीज को और increase करने के लिए कुछ remedies है वो हम आपको वश्य ही देंगे तो यह इनके पहले चीजे थे जिसका मैंने clear के doubts अभी कुछ और भी इनके questions थे जिसको भी हम आपको दिखाना चाहेंगे questions इनके ये थे अब जब questions पर सुने तो वहीं चलते है आगे की जिन्दगी कैसी रहेगी तो उसको हम आगे cover कर देंगे don't worry अभी इनके positive negative और इनके questions पर तो चली लिए है positive negative को हम दिखाएंगे अगर हम positivity के तर चर्चा कर ले तो जीबन रेका काफी accurate है एक age में problem थी इवन दो age में उसको तुम दिखा देंगे बागी एक असपस्ट मस्तिक से रेकाती है और आपकी एरदर रेका काफी अच्छी थी और ये fish जासा आकरती मुझे दिखाए इसके लिए भी मैं काफी खुश हूँ और काफी आस्वस्त कर भी रहा हूँ आपको और एक बहुत जबरदस्त आपकी multiple property के योग है कुछ बुद्धर एकाई भी developing stage में है फिलाल तो आपको benefit नहीं वाई लेकिन आगे होने के असार है एक बागे रेका सक्रिये रूप से है बच्पन से तो नहीं ही थी बुद्ध पे ख़़ी लाइन से जहापर से इंसान काफी तेज तर राग होते है काफी intelligent वेक्ती हैं आप और बागी planets अच्छे हैं बरश्पती अच्छा है इनका तो ये तो होगी positive वाली बात अब कुछ negative बात परम चर्चा करते हैं negative तो है क्योंकि आपकी सुरुवाती दौर से बागे रेका बिलकुल भी आपके साथ नहीं है जब भी बागे रेका सुरुवाती दौर से साथ नहीं रहती है तो फिर बागे के लिए तो आप काफी worried रहते हैं अब मैं एक बात आपको बताता हूँ बहुत simple सा बात है कि आपने किसी कारी को करने के लिए दो गंटा मेहनत किया और उस कारी को कोई विक्ती एक मिनट में कर रहा है तो major difference आया ना major difference आया हो सकता है वो बागे से हो तो मेरे समझ से ये है कि आपकी सुरुवाती दोर से बागे रेखा नहीं थी जहाँ पर से जातक की जिंदगे पर struggle रहता है जैसा मैंने अभी आपको example दिया तो वो struggle तो definitely हमें दिख रहा है जहाँ पर से आपकी काफी खराब समय गुजरी है लेकिन अभी समय बहुत अच्छा है और आगे भी मुझे अच्छा दिख रहा है तो यहाँ पर से अच्छे समय का enjoy करो past को भूल जाओ लेकिन मैं इतना इसलिए बताता हूँ ताकि आप लोगों के हाथ पर अगय ऐसी अवस्था है और आप इस चीज़ को लेकर चंतित है कि मिरे जिन्दगी तो नरक के समार है मिरे जिन्दगी अच्छी है ही नहीं मैंने अपने life में कुछ करी नहीं पाया तो क्या पता कब आपकी जिन्दगी बगल जाए क्या पता कब आपकी बागय रेका सक्री हो या कब आपके इतली पर कुछ ऐसी अवस्थाएं बन जाएं कि आपकी जिन्दगी पूरता चेंज हो जाए इसलिए हिम्मत कभी मत आ रही है कोशिश यही करिए या अपने काड़ी को करना है और काड़ी को करके जिन्दगी पर आगे बढ़ना है जितना भागे में होगा वो तो मिलेगा वो तो मिलेगा तो इस चीज़ आपने समझ लिया तो यह पहले negativity अब दूसरी कुछ और भी है जैसे मैंने इनका एक बड़ा पिक आपको दिखाता हूँ ये वाला पूरा पिक दिखाता हूँ तो दूसरी negative चीज़ के रूप में अगर हम चीज़ों को देख रहे है तो वैसी कोई विशेस हमें नहीं दिख रही अब है तो कुछ-कुछ है जैसे बुद्धरेखा भी है लेकिन ये पूरा पिक देवलप्ड नहीं है अब analysis में चीज़ों को समझा देते हैं हाँ एक प्रशन थे एक प्रशन रह गए थे कि आगी के जिन्दगी कैसी रहे गए उसको हम पूरेता दिखा देते है तो कुछ प्रगति के योग अतली पर अवस्थित थे बच्पन से ही लेगिन कुछ इस ट्रगल जिन्दगी पर रहे वो समान ही रहे बहुत जादा भी नहीं स्ट्रगल जादा पढ़ गया है बागिरेका की एवस में चुकि वो सार थी नहीं तो कुछ प्रगति के योग जिन्दगी पर बने थे चौदा वर्स से ही जिन्दगी पर सफलताओं के योग बने वेते मतलब इनसान जिन्दगी पर कुछ ना कुछ सोचे ने लगते हैं एक दिक्कत है आपके 17 वर्स के आयो में मुझे दिखी 17 यर्स की इसमें उसके बाद जिन्दगे स्मूध रखी एक तरक्की मुझे आपकी 23 में साड़ 23 में साड़ में दिखी एक 24 में साड़ में कोई तिक्कत 23 साड़ से आपकी कमाई 22 साड़ से कमाई स्टार्ट होगे चुकि इंडिपेंडेंसी पहले आ गए थी उसके बाद कंटिन्यू चलिए 28 ये तकरीबल साड़ 23 साड़ में भी एक तरक्की थी उसके बाद भी जिंदगी अच्छी थी 28 में भी एक तरक्की थी 29 में 30 में कोई प्राबलम थी उसके बाद आपकी जिंदगी पर थोड़ी उतल पुतल होई होगी 30 में के बाद 30 येर्स के बाद 30 years के बाद एक तरक्की आपकी 33 में थी, फिर तकरिवन 34 में थी, एक तकरिवन आपके 36 में थी, 36 एर में एक तरक्की के योग परसपर बने हुए थी, ये बारे देखो 36 year के round, 38 में भी है, फिर तकरिवन 40 years में भी है, कुछ अच्छे आसार 40 years, 7 रेका स्मूध एक तरक्की आपकी 55 में भी है, 55 के बाद एक आपकी 65 में, 68 में 75 से लेके 80 तक, आयो दिरिगायो है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है, और खुशी की बात पता है क्या है, और एनरजी की बात पता है क्या है, और प्रभावित करने बात पता है क्या है, कि इनकी राहू रेखा नहीं है हाथ पर, इससे बड़ी उपलब्दी कुछ हो भी नहीं सकती, जब भी राहू रेखा नहीं है, आप्स्टेकल लाइफ लाइफ लाइन पर तो नहीं है, और जब मैंने इसको देखते कि साथ कुछ बाग्य रेखा पर नजर डाला तो बाग्य रेखा भी बड़ी स्मूथ दिखी है हमें जिसका सीधा ही मतलब है जातक की अच्छी जिंदगी रहेगी इसमें कोई विशेष अकली का सामने इनको नहीं करना पड़ेगा एक स्मूथ जिंदगी रहेगी लेकिन एक कोईशन मार्क तो इस लाइन को लेके हमें आया है बागी तो हमें इसको क्लियर कर ही लेंगे बाद बागी आपकी अच्छी पेट लाइन है और जिंदगी का लास्ट तक कावीज है जहाँ पड़ेगी अच्छी रहती इवन बहुत जादा अच्छी रहती है आपने जिंदगी पर कम पैसे कमाए है लेकिन सड़नली आपकी लाइफ बदल गई सड़नली आप पैसे कमाने लगे तो आप अपने आपको जादा बागी साली समझेंगा क्योंकि आपने सुरू से वो सुख नहीं देखा है जो सुख और लोग देखते हैं अच्छे बागय के माली देखते हैं तो वो सुख आपने नहीं देखा सड़नली अगर आपको कोई उस टाइप का सुख मिलता है तो आप क्यों नहीं अपने जिन्दगी से खुश होंगे और आपको क्यों नहीं लगेगा कि इश्वन ने आपका साथ दिया और बहुत जादा दिया तो ये वाली कुछ अवस्थाएं थी अभी इनके हतली का हम जैनल एनसेस करेंगे चीज़ों को असपस्ट रूप से क्लियर करेंगे तो वीडियो काफी जादा बहत बूर है देखे सीखे समझे तो ये इनका दूसरा पिक है ये आगे इनकी स्कॉयर स्पा मद्दे मेच के वाद सफलता को ऐसे जातक पाते हैं गुलाबी हतेली है दन को अट्रैक करती है गद्यदार वस्था है पैसे की आगमन जिंदगी पर अच्छी वने रहती है महालक्षमी का सिकृपा रहती है अब मैं यहां पर से तो सब वीडियोस में ये बात कहता हूँ कि महालक्षमी का अच्छी किरपा है तो महालक्षमी का अच्छी कृपा है आपके हाथ के हिसाब से, मुगे संबानिस साब का comparison नहीं है, या किसी ऐसे बड़े विक्ति साब का comparison नहीं है, जिनके उपर अच्छी बाग़ी रेखा है, जिनके हाथ के उपर, या फिर अच्छी सूरी रेखा हो, वो अलग level है, तो मैं concept थोड़ा सा लग है, आप उससे जादा बड़ा पैर फैलाई नहीं पाएंगे, लोग एक बहुत बड़ा मतलब क्या बोलो मैं, अब मैं कभी समझाओंगा इस विशाए पर, कि इसमें कोई चेंटा करने की बात नहीं है, लेकिन मैं ये सोचता हूँ, कि आपका चादर जित संदेह वाली बात नहीं है, उसके बाद हम थंब को देखते हैं, तो स्ट्रॉंग थंब है, स्ट्रॉंग विक्तितु का पर चकरा आ रहा है, आपकी इतिक्षाशक्ती बहुत अच्छी है, एक लाइन्स बहुत अच्छे हैं, अपने जिंदगी पर जो भी आपने दमपर, इ देखाएं हैं, इसका सीधा ही मतलब होता है, कि ऐसे लोग ना थोले वरीड हो जाते हैं, जल्दी वरीड हो जाते हैं, जल्दी चिंता में आ जाते हैं, जल्दी कुछ-कुछ-कुछ-कुछ सोचने लगते हैं, बाकी ये लाइन्स बड़ी अच्छी हैं, आपके तरी पर हैं महात्मकांची विख्णिया लाइफ में बहुत कुछ करना है ऐसी वाले आपकी मानसिक्ता है और इसी मानसिक्ता को लेकर आप जिंदगी पर आगे बढ़ेंगे इसकी एवस में जातक बढ़ी स्ट्रांग प्रिस्णायरेटि के होते है किसी केंडर कार यह नहीं कर सकते अपना कारी को दिसे करते हैं समझदारी के लूप काफी जादा अच्छी ऐसे जातक बहुत समझदार अपने जिंदगी को समझदारी के तहट जीते नी संदे है फिंगर पर कैलाइन सावस्थित आया जापर से ऐसे लोग बहुत थी अच्छी मान सकता है लोगों के परती कोई गलत भावना नहीं हमясहा लोगों के विशे में आप अच्छा सोचते हैं और हम sincere ही लोगों के विशे में अच्छा सोचते रहेंगे बागी आपकी परश्पुती finger टिंड कर रही है अच्छी दारमिकास्ता का यह परचकर आती है छोटी है बड़ी है इंसान बहुत इंमती है सेटरन finger लंबी है विक्ती के सब के मैनती है सोड़ी finger लंबी है गसब के इंमती है बुद्ध finger बहुत लंबी है प्रबल वाक पटूता है ऐसे जातकों में काफी अच्छी होती है चीजों को समझाने के चमता आपके अंदर काफी काफी जादा अच्छी होती है फिंगर लंबे करें अच्छी creativity आपके दिखती है समझदारी अच्छी strength बहुत अच्छा है मदब ऐसे जातक किसी भी कारे को बड़ी संपन्दता के साथ करते हैं और बड़ी accuracy के साथ करके जिंदगी पर आगे बढ़ते हैं अब यह मेनिका दूसरा पिक दिखाना चाहेंगे plants को लेके तो ब्रश्पती ब्रश्पती है आपका बढ़िया सुलवाती तौल में कुछ गरबर थी वो नॉर्मल ता उसको सोचो भी मत कुछ दोके का योग थे वो तो हो सकता है बत्तिस सारह तक परस पर मिले हो बाद बाद की एक square बन रहा है जो कहीं न के इसके negative चीज़ों को दूर सा कर रहा है यह कुछ लाइन्स आपके ब्रश्पती पर मौझूद है दाला में कास्ता काफी अच्छी रहती है और परोपकारी नेचर है जातक दूसरे के लिए करना चाहते है और सेवा भावी नेचर होता है जहापर से जिन्दगी का लास्त उपनिया रहेगा यह तो मैं आपको आस्वस्त कर सकता हूँ लाइन ओफ एजुकेशन उससे भी जादा बहतर है जहापर से ऐसे जातक बहुत समझदार परवर्ती के होते हैं समझदार से जिन्दगी को जीते हैं और एक स्ट्रॉंग आपके फिशनों आकिरती का डेवलप्मेंट आपके सूरी परबद पर पैसे तो यह देगा डेफिनेटली यह पैसे देगा लेकिन थोरा कंट्रोल में खर्च करना है आपको और यहाँ पर सभी कुछ रेखा हैं यह आपकी अच्छी अवस्था को दर्शाती इंसान काफी इंटरिजेंट है काफी तेज तर्राक विक्ती है और तेजी से अपने जिन्दगी को जीते हैं इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है सन्मरकरी काफी अच्छी विक्ती बुद्धिवेक से क्यारी करते हैं जिन्दगी पर आगे बढ़ते हैं इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है बागे एक जबर्दस्त जबर्दस हिदर रेका दिल के तो बड़ी ताकत वरे आप और एक आपकी बहुत अच्छी अवस्ता है जिसका नाम है विश्णु योग जहां पर से रूटीन को फॉलो करने वाले इंसान है और जबर्दस मस्तिक से रेका और दो ब्रांचेस के साथ दिमाग तो बहुत देज है आपका और कुछ आपके ट्राइंगल से हैं जो आपकी नेगेटिव चीज़ों को दूर सी करने हैं माइंड रेका पड़ी है बालेंस बहुत अच्छा है दिमाग है बहुत तंद्रोस्त है चीज़ों को एकुरेसी के साथ करना आपको पसंद है बागे दोनों मंगल भजबरदस्त भजबरदस्त है विक्ति काफी एनरजेटिक है अपने जिन्दगी कोई एनरजी से जीना चाहते है प्राकरम इतना आना कि मैं कुछ कर सकता हूँ मैं लाइफ में कुछ बहुत बढ़ा कर सकता हूँ मुझे बहुत पैसे कमाना है मुझे जिन्दगी पर बहुत बढ़ा कारे करना है ऐसे वाली प्राकरम में दिखरी और गजब की प्राकरम की अवस्ता मंगल पर कुछ लाइन्स है जो कही न कही ये अच्छी अवस्ता है माइन्ट रेखा के साथ जुड़ेगी तो माइन्ट के बल को इंक्रीज करेगी शूरी के तरफ जाएगी तो प्रापइडिस को इंक्रीज करेगी बारु बाद बाकी ये चैनरवा अच्छी है पैसे के फ्लो मुझे रेगी कुछ लाइन से आपके तली पर है जो चंदर से जुड़ेवे कारी को दर्शाते हैं और कहीं न कहीं इनका चंदर्मा से जुड़ावा कारी भी है और एक जबरदस चंदर्मा लोग जुड़ेवे कारी में सफलता और धन की आगमन जंदगी पर अच्छी कासी राती नहीं संदे है आगे ये भी कुछ लाइन से जो जीवन डगा को सपोर्ट करें केतु परवत वफिश अकास्मिक दनलाफ को दर्शारा है सुरुबाती दोर से बिलकुल भी अच्छी बागे रेखा नहीं थी बागे रेखा का बहुत अच्छा साथ आपके सुरुबाती दोर से नहीं था जहाँ पर से बागे को लेके आप काफी इसमंजस काफी समस्या में रहे हैं कुछ वुद्रेका डवलप कर रहे हैं फिलाल इसमें तो समय है करेगे तो बनिया गेटर ट्रेंगल बनाएगे जहाँ पर से धन बहुत धन और मुझे लगता है कि इसमें वर्ष से बागे रेका सक्रीय है लेकिन बहुत अच्छी तो 30 साल के बाद ही है अलाको उसके बाद पैसे कमाए हैं आपने कुछ प्रापटी के योग डिवलप कर रहे हैं आगे भी कर रहे हैं जहाँ पर से पैसे तो आएंगे डिफिनेटली आएंगे आगे भी बागी रेका काफी इच्छी काविज है और यहाँ पर से एक जवर्दस फिश नुमाकरती बन रहा है जो इंसान को धन देता है शुक्र बहुत बढ़िया शादी के बाद की बागुत है मैं शुक्र को दिखाऊंगा अभी मंगल बना जवर्दस थै तो इटेंशन लेते हैं आप चिंता सोबाब है आपका बाकी प्राक्रमी हद से जादा और जवर्दस जीबन रेकायो दिरगायो और आगे तो अबस्टेकल मुझे नहीं दिख रहा है जिंदगी पतरपकी ही दिख रही है अब याम आपके शुकर को दिखा देते हैं एक जबरदस शुकर है सादी के बाद की बागुत है पतनी पक्से दनलाव मनी मेंजमेंट के बहुत अच्छे योग लगजरी के प्रापर सुक के लाइंस प्रापर लगजरी का सुक मेलेगा जिंदगी बड़ी अच्छी बीतती है इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है चुकि शुकर बढ़िया है शुकर आपके लैविज लाइफ को दर्शाता है शुकर आपके जंदगी पर आने वारी सपलताओं को दर्शाता है लगजरी करिकारिंग पतनी पक्सेते दनलाव को दर्शाता है एक अच्छी पाड़ी बार जंदगी को तरशाता है, तो वो सारे ही सुक आपको शुक्र दे रहा है, इसमें कहीं कोई संद्ध ही नहीं है, तो यह तैने कातरे का पूर्णता विश्क लेश्टान अगर आपको अमारा यह वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सेर कर सब्सक्राइब कर दे, हमारा वोर्ट सप्टमर डिसक्रप्शन मिल जाएगा लेकि आप समपड़ कर सकते हैं धन्यवाद